कि हमारे मौबाइल में वैटो कनेक्ट है हम इसका पाशवर्ड भूल जाते हैं कि हम ऐसे कर सकते हैं मैरा वाइफाय कनेक्ट है मैं इसका पाशवर्ड भूल गया हूँ तो मुझे इसके लिए क्या करना पड़ेगा ? मुझे यहाँ पर जो gear वाला ईकन है setting का उसका मैं ऐब बेक जाके दिखा देता हूँ आपको यहाँ इसके सामे है जो gear वाला icon साटिंक का ईकन है यहाँ पर क्रेंस करना पड़ेगा यहां पर देखिए क्या आ रहा है कि क्यूर कोड लिखा आ रहा है तो आपको क्यूर कोड प्रेस करना है यह क्यूर कोड आ गया है इसका क्या करना है आपको स्क्रीन सोट ले लेना है यह मैंने स्क्रीन सोट ले लिया और उसके बाद क्या करना है आपको यह कुछ नहीं करना है इसके बाद इसके बाद क्या करना है आपको Google Play में जाना है यहां पर QR Code Scanner लिखना है QR Code Scanner लिखके सर्च करना है और आपको यहां से QR Code Scanner को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है तिके जो सबसे कम MB का है 2.9 MB का है हम इसे में जाएंगे और इसको आप क्लिक करके यहां से इंस्टॉल कर लीचिए देखे यह इंस्टॉल हो चुका है यह पूरा इंस्टॉल हो चुका है अभी आपको ओपन पर क्लिक करना है नेक्स्ट ओके यहां क्या गाम करना है आपको scan image पर क्लिक करना है scan image और यहां पर आपने जो screen shot लिया हुआ था आप उसको यहां से select कर लीजिए select कर लिए आपने आपको जस्ट यहां पर check page जो sign है ok का यहां पर click कर देना है और यहां पर देखिए आपका password आ चुका है जैसे नाम हमारा यह पुजासव टेक्नॉलजी है WPA का security है इसमें password हमारा 1234567890 तो यह जो process मैंने पताया आपको इस process से आप किसी भी mobile में जो wifi connect है उसका password आप पता कर सकते हैं तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसको share करें like करें subscribe करें thank you so much